Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि SSC CGL 2019 के TIER-2 का तैयारी हम कैसे करें। ठीक है, विश्वास मानिए कि ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ TIER-2 के तैयारी के लिए, इसको फॉलो करके आप जो है इस डेफिनेटली TIER-2 में इतना अच्छा परफॉर्मेंस तो डेफिनेटली कर देंगे कि आपका स्कोर 330 प्लस जो है वो आ जाएगा। ठीक है, 330 प्लस आएगा, क्योंकि आप समझिए कि केवल 20% ही ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको TIER-2 में कैसे तैयारी करना होता है एग्जैक्टली वो उस तरीके से तैयारी करते हैं। बाकी जो 80% स्टूडेंट्स हो जाएंगे वो केवल और केवल डेली स्ट्रेटजी, उनको इसमें इनमें से आप समझिए कैसे स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं। एक ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि कम से कम एक महीना लगा देंगे ये सोचने में कि किनका पेड कोर्स ले, कहाँ से पढ़े, किस बुक से पढ़े, कैसे पढ़े। ये बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि यहाँ पर 30% ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं। 30% ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि हमेशा अपने चीज़ों को, मतलब चीज़ों पे ही उलझे रहते हैं। उनको ये समझ में नहीं आता है कि इस टाइम पे ये पढ़ना है, मुझे ऐसे पढ़ना है, कब मॉक देना है, किस समय मॉक नहीं देना है, मतलब बहुत सारे। और 20% ये होंगे स्टूडेंट्स जो कि जो है अभी अभी मतलब पहली बार इनका होगा एग्जाम, टीयर 1 का एग्जाम दिए होंगे, उसका TIER-2 देंगे, इसलिए। और ये जो 20% होते हैं जो कि इस बार के लिए जो तैयारी करते हैं, इनको पता होता है स्ट्रेटेजी, ये डेफिनेटली इसमें से भी 10% ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो कि बहुत अच्छा तैयारी कर रहे हैं फर्स्ट टाइम इनका, और 10% ऐसे होंगे जो लास्ट ईयर, लास्ट ईयर में जो कुछ मार्क्स से रह गए होंगे या जिनका सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुका है कहीं, वो वापस से अपीयर करते हैं अपने किसी पोस्ट के लिए। तो इस तरीके के वेरिएबल में आपको देखेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं यहाँ पर अपीयर होते हैं TIER-2 के लिए। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है वो मैं आपको बताने वाला हूं कि देखिए, सबसे बड़ी बात क्या है कि किसी एग्जाम को अगर आपको क्रैक करना है तो उस एग्जाम के पैटर्न को आपको समझना पड़ेगा। अगर मैं बात करूं टीयर 1 में, ठीक है, टीयर 1 की अगर मैं बात करूं, आप देखिए आप लोगों को मैंने क्या बताया था, मैंने स्पेशली जो है आप लोगों का टेंडर लिया हुआ था जीके का, ठीक है। मेरा टारगेट था कि जीके में आपको करंट अफेयर्स जो आपको नहीं आ रहा है आपको वो सब चीज़ बताऊं जो कि जी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मैथ्स इंग्लिश रीजनिंग कर लेते हैं लेकिन जीके नहीं कर पाते हैं। मैंने आपको एक 15 टॉपिक्स दिया था कि ये 15 टॉपिक्स जो है 25 मार्क्स का जुगाड़ है। आप बताइए, अगर आपको विश्वास नहीं है आप चैनल पे चले जाइए, 15 जो आपको मैंने टॉपिक दिया था उस 15 टॉपिक से क्वेश्चंस आए या नहीं आए। आपको मैं 30 मार्क्स तक का वहां से क्वेश्चंस आया, चाहे वो आर्टिकल्स हो ये हो। तो मैंने ये, मैं ये चीज़ क्यों बताया, क्योंकि मैंने क्या किया कि पिछले 2-3 साल 3 साल का जो पैटर्न था उस पैटर्न पे आपको मैंने बताया कि इस बार भी करो वैसा ही आएगा, ठीक है। उसके बाद जो प्लान सी स्ट्रेटेजी की, जहां तक मैं हमेशा बोलता था कि प्लान सी स्ट्रेटेजी आपको करना है एग्जाम के दौरान कि जिस पैटर्न पे क्वेश्चन आ रहा है उसी पैटर्न पे बस आपको पढ़ना है। जैसे कि मैंने देख, देखे कि उसमें वहां से पूछ रहा है ब्रांड एम्बेसडर पूछ रहा है, ठीक है, तो <clears throat> अब देखिए मैं आपको इससे इससे रिलेट करूंगा कि कैसे क्या करना है। अब जैसे कि ब्रांड एम्बेसडर से एक शिफ्ट में क्वेश्चन आया, मैं तुरंत लोग क्वेश्चंस बना आपको बताने में लग गए थे कि ये ये क्वेश्चंस आए हैं इस शिफ्ट में, और मैं किस चीज़ में लगा हुआ था, मैं लगा हुआ था आपको कि जब इस शिफ्ट में ब्रांड एम्बेसडर से क्वेश्चन आया है और कहाँ से क्वेश्चन आया है। अब जैसे कर्म योद्धा ग्रंथ था आपको जिसको रिलीज किया था आपको home minister Amit Shah, life पे बेस्ड था आपको नरेंद्र मोदी का, वो जो बुक था वो जनवरी का क्वेश्चंस पूछा गया था। मैं देखा कि भाई अगर ये क्वेश्चन जनवरी से आया हुआ है, इसका मतलब कि फिर ये क्वेश्चन जनवरी से जो ब्रांड एम्बेसडर ब्रांड एम्बेसडर बोल रहे हैं आपको, बुक एंड ऑथर्स की यहाँ पे बात करें, बुक एंड ऑथर्स में जो ये बुक आए थे जो कर्म योद्धा ग्रंथ, ये जनवरी से पूछा गया था, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं नेक्स्ट शिफ्ट में भी बुक एंड ऑथर्स से क्वेश्चन आएंगे। तो उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैंने तुरंत रिलीज कर दिया बुक एंड ऑथर्स, ठीक है। उसी तरीके से देखिए अब क्या है कि जो भी शिफ्ट में जिस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस को हमको फॉलो करते हुए चलना है, और ये हो सकता है कि वो आपके नेक्स्ट शिफ्ट में आ सकते हैं और क्वेश्चंस वैसे ही आ रहे थे। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जिस तरीके से आपको TIER-2 में अगर आपको तैयारी करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि लास्ट ईयर का जो TIER-2 का पेपर था, तैयारी कहाँ से स्टार्ट करनी है, अब हम लोग उस पर बात करते हैं कि अगर आप TIER-2 में चाहते हैं कि आपका बहुत अच्छा रिजल्ट आए, बहुत अच्छा मार्क्स आए, सबसे पहले आपको करना पड़ेगा कि TIER-2 में जिस हिसाब का पिछले साल का क्वेश्चन आपको निकालना होगा 2018 का, 2018 का क्वेश्चन निकालिए TIER-2 का, ठीक है। TIER-2 का क्वेश्चन निकाल के उसमें जिस भी टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछा हुआ है, जिस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, पहले तो सबसे पहले तो 2018 का आप TIER-2 का सेट बनाइए। आप देखिए कि आपको उसमें 50 मार्क्स आ रहे हैं या 100 मार्क्स आ रहे हैं या 150 मार्क्स आ रहे हैं, यहाँ से जजमेंट हो जाएगी। अगर आपका स्कोर 150 है तो डेफिनेटली आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छे लेवल का अभी तक हो चुका है, और आपको क्या करना है वो मैं बताता हूँ। अगर आपको 100 मार्क्स आ रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप टॉपिक्स को अच्छी तरीके से कवर नहीं किए, और 50 मार्क्स आ रहा है तो इसका मतलब आपको तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। ये तो ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर अब आपको करना क्या है। देखिए अब सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मैथ्स के बारे में, ठीक है, कि मैथ्स का हम लोग तैयारी कैसे करें TIER-2 के लिए। देखिए आपके, आप भी जानते हैं कि जो टाइम है आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो मंथ्स का है, ठीक है। टाइम आपके पास दो मंथ्स का है। इसी दो मंथ्स में आपको SSC CGL 2019 का TIER-2 का तैयारी करना है और आपको ये मैथ्स रहा, ठीक है। सबसे बड़ी बात क्या है कि मैथ्स का तैयारी करने के लिए अब दो टाइप के स्टूडेंट्स होंगे, या एक तो सिर्फ और सिर्फ वापस से बुक लेके बैठ जाएंगे चैप्टर वाइज की और बुक जो है उसको बनाना स्टार्ट कर देंगे हर एक चैप्टर को, और वो सोचेंगे अपने मन में कि एक महीना के अंदर में मैं वापस से सारे चैप्टर्स को बना के और उसके बाद मैं मॉक टेस्ट दूंगा। दूसरे बच्चे वो होंगे जो कि क्या करेंगे, अभी जो है बुक निकालेंगे और उन्हीं सब्जेक्ट को और उन्हीं टॉपिक्स को पढ़ेंगे जिनको वो टीयर 1 के टाइम में कंप्लीट नहीं कर पाए थे, और उसके और इसको वो 10 से 15 दिन में कंप्लीट करके और उसके बाद वो डायरेक्ट जो है वो मॉक टेस्ट आपको देंगे, ठीक है, मॉक टेस्ट देंगे।
ये दो टाइप के स्टूडेंट्स होंगे। अब आप खुद बताइए कि इन दोनों में से किसका अप्रोच बेस्ट है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। अगर मैं आपको सजेस्ट करूं तो मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आप अपने पास सबसे पहले जो 5 डेज का टाइम है, इसमें आप SSC CGL 2018 का TIER-2 का जो क्वेश्चंस है वो आप अरेंज कीजिए। 2017 का जो TIER-2 का पेपर है उसको अरेंज कीजिए, ठीक है। बस ये 2 साल का जितना भी आपका अरेंज हुआ है TIER-2 का एग्जाम हुआ है, इसको पहले अरेंज करके और इसी को आप पहले अच्छे से फोकस करके बनाइए। सबसे पहले यहाँ से आपको पता चलेगा, इसको बनाने के बाद पता चलेगा कि आपका किस किस चैप्टर्स में आपको दिक्कत आया है और किस चैप्टर में आप जैसा सोच रहे थे कि हाँ आपको अलजेब्रा आता है, लेकिन जब आप क्वेश्चन बनाए TIER-2 का तो वहाँ पर आपसे नहीं बना, तो ये समझ में आपको आ गया कि यार मेरा तो अलजेब्रा कमज़ोर है। और आपको एक नोट पैड रखना है, नोटबुक रखना है, उसमें आपको जब आप इस सारे सेट को बनाएं और इस सारे सेट को क्वेश्चंस बनाने के बाद आपने यहाँ पर चैप्टर्स का नाम लिखा और उस चैप्टर्स को आपने बनाना स्टार्ट कर दिया अपने अकॉर्डिंग, और 5 से 10 दिन के अंदर में वो सारे चैप्टर्स को आपने कंप्लीट कर लिया। या तो आप सेल्फ स्टडी से कंप्लीट किए, या आप यूट्यूब से कंप्लीट किए, या किसी और माध्यम से कंप्लीट किए। उसके बाद जब ये सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद डायरेक्ट आपका अप्रोच होना चाहिए मॉक टेस्ट के ऊपर, ठीक है। डायरेक्ट होना चाहिए मॉक टेस्ट, और आपका डेली जो रूटीन होना चाहिए वो एक मॉक टेस्ट का होना चाहिए। और एक मॉक टेस्ट किसी का भी आप बनाइए, चाहे वो ग्रेड अप का हो, ओलिव बोर्ड का हो, केडी का हो, एसएससी ट्यूब का हो, टॉप रैंकर्स का हो, जो मैं आने वाले समय में आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा उसका हो। एक मॉक टेस्ट जो है आपको डेली जो है बनाना चाहिए, क्योंकि इस मॉक टेस्ट में 100 क्वेश्चंस होता है और 100 क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुए, और इसको आप कंप्लीट करते करते और अच्छे से एनालिसिस करेंगे तो 3-4 घंटा भी लग सकता है आपको टेस्ट और उसके बाद उसके एनालिसिस का, ठीक। तो ये मैथ्स के लिए आपको करना है। मैं आपको क्या बोलना चाहता हूँ, क्या सजेस्ट करना चाहता हूँ कि देखिए, बुक इसके उलझन में आपको नहीं फंसना है। अगर आपको इसके उलझन में फंसना है तो सिर्फ और सिर्फ 15 दिन, 15 डेज के अंदर में उन सारे टॉपिक्स को कंप्लीट कीजिए जो मैंने आपको यहाँ बताया कि इस तरीके से आपको चैप्टर सेलेक्ट करना है। अपने आप अभी नहीं जज कीजिए कि मेरा ये चैप्टर कंप्लीट है, वो चैप्टर कंप्लीट है, वो चैप्टर इनकम्प्लीट है। आपको यहाँ सेट बनाने के बाद जो आपके चैप्टर सामने आएंगे, जिस क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम हुआ है, जिस अप्रोच में प्रॉब्लम हुआ है, उस चैप्टर को और उस टॉपिक को आपको कंप्लीट करना है बस TIER-2 के लिए। क्योंकि सबसे बड़ा फॉल्ट क्या आता है स्टूडेंट्स का TIER-2 के टाइम पे कि उनका प्रैक्टिस जो होता है मॉक टेस्ट पे ये बहुत कम होता है, ठीक है। जो मॉक टेस्ट है इसका प्रैक्टिस कम होता है। आप खुद सोचिए कि आप एक बात बताइए, जो माइंड होता है, मैं क्या सजेस्ट करता हूँ सुनिए, ये जो माइंड होता है, अब क्या है कि आप अभी टीयर 1 का जब तक एग्जाम दे रहे थे, मतलब आपका देने वाले थे, तब तक आपके अंदर ये चल रहा था कि यार मेरा तो प्रिपरेशन हो गया है एक लिमिट तक, लेवल तक, मेरा एग्जाम अच्छा जाएगा।
फिर क्या हुआ कि जब आप वापस से फिर पिछले, अब जैसे कि आप टीयर वन का वापस से तैयारी स्टार्ट कर देंगे तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि अब वो वाला कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। आपको हर समय लगेगा कि मेरा सब्जेक्ट बहुत कमज़ोर है, मेरा ये चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ, मेरा वो चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ, वापस से आप उस, उस मुद्रा में आ जाएंगे। उसी तरीके से जब आपका एक जो लेवल है मैथ्स का, ये धीरे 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 यहाँ तक पहुँचा अभी एग्जाम देने तक, और वापस से आप फिर बुक पे आ जाएंगे और फिर वापस से जीरो से स्टार्ट करेंगे मैथ्स पढ़ना, तो फिर TIER-2 के जब एग्जाम होगा वहाँ तक पहुँचते पहुँचते कॉन्फिडेंस उस लेवल का नहीं आएगा। अभी जिस लेवल पे है उस लेवल से अपने नॉलेज को ऊपर कीजिए ताकि आप TIER-2 में और अच्छा परफॉर्मेंस दे पाए। यही गलती हो जाता है कि आप टीयर 1 का एग्जाम दिए और जीरो से स्टार्ट करना आप स्टार्ट कर दिए, ये नहीं करना है आपको। मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस आपको विदिन जो है 15 डेज के अंदर में स्टार्ट कर देना है, क्योंकि मॉक टेस्ट में ही आप जैसे 1 हुआ, ये सारे क्वेश्चंस होते हैं, इतना क्वेश्चंस हो गया। जब आपने एक क्वेश्चन देखा और इस क्वेश्चन को बनाया, फिर आपके पास एक हार्ड क्वेश्चन आया, फिर एक इजी क्वेश्चन आया, फिर एक मॉडरेट क्वेश्चन आया, तो इससे खेलना अगर आपको आएगा, किस क्वेश्चन को स्किप करना है, इसको कैसे बनाना है, इसको कैसे अप्रोच लेना है, तभी तो आप आगे कर पाएंगे। आप बाइक से जा रहे हैं और सामने से अगर आपको कोई बच्चा दिख गया, सामने से कोई बच्चा आ गया सडनली से, कोई बाइक बहुत दिन से चला रहा है, उसको बहुत प्रैक्टिस है, वो उसका कैसे उसको ब्रेक लेना है, कैसे गियर चेंज करना है, क्लच लेना है, सब अपने आप होगा, वहाँ सोचना नहीं पड़ेगा। लेकिन कोई अगर नोवाइस है, उसको नहीं पता है कैसे क्या करना है, तो वो पहले सोचेगा कि बच्चा को बचाए, ब्रेक लगाएं या क्या करें, उस चक्कर में वो खुद गिरेगा, बच्चा भी डैमेज होगा और वो कहीं हॉस्पिटल में होगा। उसी तरीके से अगर आपको बुक का प्रैक्टिस ज़्यादा होगा तो अगर मॉक टेस्ट का कम होगा तो मॉक टेस्ट में ये क्वेश्चन दिखा, इसको कैसे अप्लाई करना है, इसको कैसे कम टाइम में बनाना है, कैसे इंप्लीमेंट करना है, ये चीज़ आपको नहीं समझ में आएगा, आ, ये चीज़ समझ में नहीं आएगा आपको, ठीक है कि तो, तो अगर इसीलिए अगर आप मॉक टेस्ट का आपको अच्छा खासा प्रैक्टिस है तो डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा कि इस क्वेश्चन को कैसे बनाना है, इस क्वेश्चन को कैसे बनाना है, इस क्वेश्चन को कैसे बनाना है। आप अगर 45 क्वेश्चंस बनाए हुए हैं, टाइम आपका 40 मिनट्स हो गया है, तो आपको पता हो जाएगा कैलकुलेशन करके कि अरे यार मेरा इतना क्वेश्चंस में इतना क्वेश्चंस कंप्लीट हो सकता है। तो ये सब चीज़ सब कैसे होगा, मॉक टेस्ट से ही होगा। तो जो 20% जो स्टूडेंट्स मैंने बताया जिनको TIER-2 का तैयारी आता है, वो सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट पे फोकस करते हैं। एटलीस्ट TIER-2 के एग्जाम देने से पहले 50 मॉक टेस्ट को बना के जाते हैं, उसका एनालिसिस करके जाते हैं, उसी को रिवाइज करके जाते हैं, न कि वो बुक बनाते हैं। एग्जाम दिए, ये वाला चीज़ किए, tier 1 tier 2, tier 2 का जो इतना भी पिछले 2 साल का क्वेश्चन का प्रैक्टिस किए, टॉपिक्स निकाल लिए कि ये ये टॉपिक्स में प्रॉब्लम हुआ, उसको सॉल्व किए 10 दिन में, और उसके बाद सारे बुक को साइड कर दिए, उसके बाद लगातार मॉक टेस्ट बनाए, उसका सॉल्यूशन देखें, उसका एनालिसिस किए और उसी पे दिमाग लगाएं। आप ऐसा करके देखिए, डेफिनेटली आप मैथ्स में कभी भी आपका स्कोर 180 के नीचे तो आ ही नहीं सकता इतना चीज़ करने के बाद। क्वेश्चंस देखिए, अब देखिए आप जब मैथ्स का भी एनालिसिस चल रहा था, बहुत सारे ऐसे टीचर थे मैथ्स के क्वेश्चन देख के बोल रहे थे वाह ये तो हलवा क्वेश्चन है, ये तो ये क्वेश्चन है, ये तो वैसा क्वेश्चन है। आप खुद बताइए वो क्या जब वो वो अगर एग्ज़ाम देता, वो अगर एग्ज़ाम देता उस समय देता तो उस समय जो उसका अप्रोच है, उस समय कितना प्रेशर है, आप किसी चीज़ को दूर से देख रहे हैं तो वो चीज़ आपको ईजी लग रहा है। क्यों लग रहा है? क्योंकि प्रैक्टिस हो चुका है उसको बहुत ज़्यादा। यही प्रैक्टिस आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट से होगा, जो कि आपको TIER-2 के टाइम में करना है। समझ रहे हैं बात को? ये मैथ्स के लिए आपको करना है और यही चीज़ आपको श्योर शॉट में करना है और इतना डिटेल में आपको कोई नहीं समझाने वाला है, किसी के पास आपके लिए इतना टाइम नहीं है। मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ आपको यही करना है तो यही करना है। बात करें इंग्लिश की, ठीक है, इंग्लिश में भी आपने देखा इस बार का जो पैटर्न था और जो लास्ट ईयर का पैटर्न था, सारे क्वेश्चन जो हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे। तो आपको भी पता है कि इंग्लिश में अब जो आएगा आपका वोकैब आएगा, अब आएगा आपका ग्रामर आएगा और तीसरा चीज़ आएगा कॉम्प्रिहेंशन। वोकैब के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर पूरा आपको वापस से फिर से रिवाइज कर लेना है, फिर से रिवाइज कर लेना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है आपको। ग्रामर के लिए पूरा ग्रामर रूल्स अब आपको पढ़ना पड़ेगा, वॉइस का, नरेशन का, या क्या बोलते हैं, कॉमन एरर, सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ये सब जो है ग्रामर के लिए आपको करना। और कॉम्प्रिहेंशन के लिए आपको डेली जो है पांच पैसेज आपको डेली आज से ही बनाना स्टार्ट कर देना है, पांच पैसेज। इतना आपको फिलहाल इंग्लिश के लिए आपको करते चलना है। हालांकि एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको प्रॉपरली मैथ्स के लिए क्या करना है और इंग्लिश के लिए क्या करना है, ये मैं आपको इन डेप्थ समझाऊंगा, ठीक है। फिलहाल आप मोटा मोटी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ये चीज़ है, पता नहीं कितना स्टूडेंट्स को क्या समझ में आया नहीं समझ में आया, बट फिर भी मैंने अपने तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है। तो वो आप बताइएगा आपको प्रॉब्लम्स कहाँ आ रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.